मेरे सभी बड़े व छोटे मित्र भाई बंधुओं का MK Jaiswal online classes में स्वागत है। मेरे भाई, आज मैं आप लोगों के लिए DC Generator का निचोड़ पॉइंट, की पॉइंट जो है यहाँ पर जो है लाया हूँ। ठीक है, अब हम लोग जो है UPPCL JE हो चाहे टेक्निकल का कोई भी एग्जाम हो, PGCIL भी होने वाला है, ठीक है मेरे भाई, चाहे UPRVUNL जो भी है, SSC JE, कितना सारा एग्जाम है मेरे भाई, हम कितना नाम लें, बस ये जान लीजिए कि आप लोग टेक्निकल के छात्र हैं। तो आइए अब हम लोग जो है हाथ धो के नहीं पढ़ेंगे पीछे, अब नहा धो के जो है इसके पीछे पढ़ेंगे। ठीक है मेरे भाई, ज़्यादा कुछ बात नहीं करेंगे, आइए पढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए हमने लिखा है DC Generator को क्या कहते हैं। DC Generator को मेरे भाई घूर्णी मतलब घूमने वाला, घूर्णी प्रवर्धक भी कहते हैं। जितना भी मैंने पॉइंट भाई लिखा है सब जो है किसी न किसी टेक्निकल बोर्ड में आया हुआ है। ठीक है, देखो मेरे भाई, अब जो है आप इसको भूलोगे नहीं ना, DC Generator को क्या कहा जाता है, तो क्या बोलोगे, घूर्णी प्रवर्धक भी कहते हैं, बोलोगे। अब देख मेरे भाई, कम्यूटेटर, कम्यूटेटर के बारे में हम लोग जानते हैं कि एसी को डीसी में बदलता है, बदलता है ना भैया। तो यहाँ पर कह रहा है, और ये कम्यूटेटर जो होता है माइका का बना होता है, ठीक है, उसका जो सेगमेंट जो होता है, देख मेरे भाई, तो कहने का मतलब ये है कि फुल वेव रेक्टिफायर की भांति वर्क करता है। अच्छा, कम्यूटेटर जो है कार्य करता है हाफ वेव फुल वेव दिया रहेगा तो क्या मारोगे, फुल वेव रेक्टिफायर की भांति कार्य करता है। इसके बाद मेरे भाई इस बात को तो बच्चा बच्चा बता देगा कि वेरिएबल लॉसेज जो होता है कॉपर वाइंडिंग में होता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, कॉपर लॉसेस कहते हैं। अभी आ रहा है, बहुत सारी बातें हैं। देख मेरे भाई, जब लोड में उतार चढ़ाव होता है ना, जब लोड में उतार चढ़ाव जब होता है तो बोल रहा है तब जो है किस वाइंडिंग का प्रयोग करते हो, बोल मेरे भैया, जवाब हो जाएगा कंपनसेटिंग वाइंडिंग का प्रयोग करते हैं। आप लोग मेरे साथ साथ बोलिए, क्योंकि आप लोग UPPCL JE 2021 के मेरे शेर जवाज हैं, और इसको हम लोग जो है ना कच्चा चबा के खाने वाले हैं, जिसको देखने के बाद आप जो बैठेंगे, लेटे रहेंगे, सोचिएगा कि हाँ हाँ ये पढ़े थे वो पढ़े थे, आपको पूरा जो दिमाग में यहाँ पे छपेगा। देख मेरे भाई, अब यहाँ पर लिखा है एल वी एस सी, मतलब ये क्या लिखा है, मतलब यहाँ पर की पॉइंट में लिखा गया है लो वोल्टेज हाई करंट। अच्छा अच्छा, हाँ हाँ, आ गया आ गया, लो वोल्टेज हाई करंट के लिए लैब वाइंडिंग का प्रयोग करते हैं मेरे भैया। और इसमें जो है ना कार्बन ब्रश का यूज करते, सॉरी कॉपर ब्रश का यूज करते हैं।
हर जगह मेरे भाई बोलिए कार्बन ब्रश का ही यूज करते हैं। जैसे आप लोग यहाँ पर देखिए, ये वाला क्वेश्चन में बोला कि डीसी मशीन में ब्रश होते हैं, तो भैया आप लोग जो है कार्बन को ही टिक कीजिएगा, ठीक है, यहाँ पर कार्बन को ही टिक कीजिएगा। लेकिन यहाँ पर बोल रहा है कि लो वोल्टेज हाई करंट के लिए लैप बाइंडिंग होता है, और यहाँ पर मेरे भाई कॉपर ब्रश का यूज करते हैं। भूलेगा नहीं भूलेगा। देख मेरे भाई, और लैप बाइंडिंग में जो है ना इक्वलाइजर रिंग का प्रयोग करते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, इसको रो गा करके यूज कर लीजिएगा, ठीक है। अभी मैंने कल वाले वीडियो में लैप बाइंडिंग वेव बाइंडिंग के बारे में बताया था। और यहाँ पर क्यों प्रयोग करते हैं भैया? सर्कुलेटिंग करंट को कम करने के लिए। सर्कुलेटिंग करंट को कम करने के लिए किसका प्रयोग करते हो? इक्वलाइजर रिंग का प्रयोग करते हैं। मैं एक दो बार रिपीट करूंगा कि ताकि आपके दिमाग में यहाँ पर फिट कर जाए। देख मेरे भाई, अब यहाँ पर जो है जब लो वोल्टेज हाई करंट की जब बात आई है ना, तो थोड़ा सा इसको भी जान लीजिए कि हाई वोल्टेज लो करंट के लिए, अच्छा अच्छा यल मतलब लो, देखो यहाँ पे लिखा है लैप बाइंडिंग ना, तो लो वोल्टेज के लिए लैप बाइंडिंग, तब भैया वेव बाइंडिंग जो होगा हाई वोल्टेज, जहाँ पे हाई वोल्टेज है करंट क्या होगा, लो होगा। लो करंट के लिए प्रयोग करते हैं किसको भैया, वेव बाइंडिंग को। अब ध्यान देना, ये वाला आ रहा है इंपॉर्टेंट, देखो सब पेपर में आया हुआ है, ठीक है ना, आप लोग पढ़ते हैं तो समझते होंगे। देख मेरे भाई, डीसी मशीन में, डीसी मशीन में एयर गैप समानुपाती होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। पूछ दिया तो क्या बोलोगे? बोलोगे रिलक्टेंस के समानुपाती होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। मतलब जब रिलक्टेंस का मान जब बढ़ेगा ना तो एयर गैप का भी मान बढ़ेगा, घटेगा तो इसका भी मान घटेगा। अब यहाँ पर देखिए लिखा है कॉपर और एयर मतलब हवा का म्यू आर, म्यू आर का मान क्या होता है बताओ? रिलेटिव परमिबिलिटी का मान क्या होता है भैया? जवाब हो जाएगा एक होता है, ठीक है ना। अच्छा, यहाँ पर मेरे भाई कह रहा है एयर गैप को कम करने के लिए, एयर गैप को कम करने के लिए भैया किसका प्रयोग करते हो? जवाब हो जाएगा स्लॉट वेज का प्रयोग कम करते हैं, ठीक है, स्लॉट वेज का प्रयोग करते हैं, ठीक है मेरे भाई। अब देखो फुल पिच वाइंडिंग के लिए, फुल पिच वाइंडिंग के लिए दोनों कॉइल में जो उत्पन्न वोल्टेज होता है कैसा होता है? बोलोगे सेम फेज में होता है। फुल पिच वाइंडिंग के लिए दोनों कॉइल में उत्पन्न वोल्टेज क्या होता है भाई? सेम फेज में होता है। मेरे UPPCL JE के शेर जवान, इस चीज़ को आप लोग जो है ना पूरा दिमाग में कैच कर लीजिएगा। देखिए फ्रॉग लेग वाइंडिंग का प्रयोग, ठीक है ना, मतलब क्या होता है फ्रॉग लेग वाइंडिंग में भाई मेरे जो होता है लय बाइंडिंग और वेव बाइंडिंग दोनों का कॉम्बिनेशन होता है।
ऑप्शन में जब आएगा ना तो आप लोग जो है याद करेंगे MK Jaiswal online classes को, ठीक है मेरे भाई, कि अच्छा अच्छा हाँ हाँ ऑप्शन ए में दिया रहेगा लैप बाइंडिंग और यहाँ पर दिया रहेगा वेब बाइंडिंग बी वाले में, सी वाले में रहेगा दोनों, दोनों का सम होता है, कॉम्बिनेशन होता है। तब मेरे भाई आप लोग ऑप्शन नंबर सी को टिक कीजिएगा, ठीक है ना, कि लैप बाइंडिंग और वेब बाइंडिंग का कॉम्बिनेशन होता है भैया फ्रॉग लेग वाइंडिंग होता है। और इसका यूज जो होता है ना, फ्रॉग लेग वाइंडिंग का यूज जो है पावर मशीनों में करते हैं। किस में करते हैं? पावर मशीनों में करते हैं। अच्छा, और मेरे भाई ये करता क्या है? ये भी जो है सर्कुलेटिंग करंट को, सर्कुलेटिंग करंट को मेरे भाई जो है कम करता है। क्या करता है? कम करता है। जिस प्रकार से ये कहाँ गया, इक्वलाइजर रिंग का प्रयोग क्या करते हैं भैया, ठीक है, लैप बाइंडिंग में क्या करते हैं, सर्कुलेटिंग करंट को कम करने के लिए प्रयोग करते हैं ना। चलिए ठीक है, अब ध्यान दीजिए, अब बात करते हैं इक्वलाइजर रिंग, ठीक है, किस पर निर्भर करता है मेरे भाई। ऐसे ऐसे जब सवाल जब आएंगे ना तो ये टावर जो चुन्नी है ना खड़ा हो सकता है, इसलिए आप लोग मेरे साथ साथ जो है ताबड़तोड़ बोलते रहिए। तब यहाँ पर आप लोग बताइए इक्वलाइजर रिंग जो है किस पर निर्भर करता है? बोलोगे समांतर पथों की संख्या पर, समांतर पथों की संख्या पर निर्भर करता है। कौन भैया? इक्वलाइजर रिंग करता है। ये सब जो भी बातें लिखे हैं भैया ना, सब विकल्प में आया हुआ है, ठीक है ना, आप लोग समझदार हैं। देख मेरे भाई, डीसी मशीन में ब्रश के क्या कार्य हैं? आ, यहाँ पे तो लिखा ही नहीं गया है, क्योंकि बच्चा बच्चा जानता है कि कम्यूटेटर से आने वाले करंट को धर के पकड़ेगा कि चल चल चल, कहाँ चल, वाई परिपथ में चल, जहाँ पे टीवी चल रहा है, पंखा लगा हुआ है, लोड लगा हुआ है, वहाँ पर भेजता है। समझ रहे हो ना। अब देख मेरे भाई, यहाँ पर बोल रहा है कि इंटरपोल द्वारा, इंटरपोल द्वारा उत्पन्न यम यम एफ, उत्पन्न जो है यम यम एफ जो है किसके समानुपाती होता है, बताइए। जवाब हो जाएगा मेरे भाई, आप लोग बताइए, आप लोग पढ़ते हैं, जवाब हो जाएगा मेरे भाई आइए आर्मेचर करंट के समानुपाती होता है। इंटरपोल द्वारा उत्पन्न यम यम एफ भाई जो होता है आर्मेचर करंट के समानुपाती होता है, ठीक है। अब ध्यान दो, यहाँ पर दिया है अगला क्वेश्चन कि DC Generator में आर्मेचर से बाहरी सर्किट के लिए करंट दिया जाता है। ध्यान देना, DC Generator में बोल रहा है और आर्मेचर से कर रहा है, आर्मेचर से यहाँ से निकल के बाहरी सर्किट में जो भाई जो करंट जो देते हैं किसके द्वारा देते हैं, तो जवाब यही आएगा ना, आप बोलोगे ब्रश, नहीं भैया, आर्मेचर से बोल रहा है कि आर्मेचरवा से निकल के, तो आर्मेचर से जब निकलता है तो भेंट करता है कम्यूटेटर से, फिर भेंट करता है किससे, जल्दी बोलो, ब्रश से।
तो कुल मिला जुला के यहाँ पे बोलोगे कम्यूटेटर और ब्रश, ठीक है भाई ना, कम्यूटेटर और ब्रश दोनों से होकर जाता है, क्योंकि यहाँ पे बोला है आर्मेचर से बोला है। बाहरी सर्किट के लिए करंट दिया जाता है, क्या बोलोगे जल्दी बोलो, कम्यूटेटर और ब्रश के द्वारा दिया जाता है, ठीक है मेरे भाई। और इस पसीने की कीमत को मेरे भाई आप लोग समझिए, ठीक है। सारा फैन बंद है, और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कीजिए, जिससे आप लोग दिन रात बातें करते हैं ना, उनको भी शेयर कीजिए। बताइए आप लोग सपोर्ट नहीं करोगे तो कौन करेगा। हमारा चैनल जो है अभी नया है, ठीक है मेरे भाई, बताने को तो मेरा बहुत कुछ मन करता है, ठीक है मेरे भाई, आप लोग समझदार हैं। अब देखो मेरे भाई यहाँ पर बोल रहा है कि DC Generator में अधिकतम दक्षता इफिशियंसी का मान कब होगा। बताओ मैक्सिमम इफिशियंसी की शर्त क्या होती है? जब कांस्टेंट लॉसेज जो होगा वेरिएबल लॉसेज के क्या होगा भैया, इक्वल होगा। इसे तो बच्चा बच्चा जानता है, मतलब टेक्निकल बच्चा जानता है, मतलब आप जानते हो। देख मेरे भाई, वह मशीन जो गतिशील प्रेरित ईएमएफ, ईएमएफ तो उत्पन्न कर रहा है, लेकिन कर रहा है गतिशील। ओ भाई DC Generator, DC Generator मेरे भाई चैप्टर क्या चल रहा है, DC Generator का ना, DC Generator होगा। UPPCL JE में मेरे भाई या किसी एग्जाम में देखिए आया हुआ है, ठीक है, DC Generator में उत्पन्न ईएमएफ, उत्पन्न ईएमएफ जो है क्या होता है भैया, समानुपाती होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन में दिया था फाई फ्लक्स के, भैया फ्लक्स के तो होता है, लेकिन इसका फार्मूला होता है E इक्वल टू फाई पंज अपान सिक्सटी ए। तो भैया फाई लिखा है ना, तो फाई प्रोपोर्शनल तो होगा ही, लेकिन मान लीजिए विकल्प में यन भी दिया हो ना, तो आप लोग यन को भी कीजिएगा, ठीक है ना। कहने का मतलब मेरे भैया लोग कि यहाँ पर सूत्र में जो दिखाई देता है उसको हम लोग जो है टिक करते हैं। तो सूत्र याद रहेगा तो सूत्र के हिसाब से बना लीजिएगा कि कौन जो है समानुपाती है और कौन जो है व्युत्क्रमानुपाती है। आप लोग समझदार हैं, क्योंकि मेरे भाई आप लोग UPPCL JE electrical preparation कर रहे हैं ना, इलेक्ट्रिकल के जवाब शेर हैं। देख मेरे भाई लिखा है डीसी मशीन में ब्रश होते हैं, ब्रश बने होते हैं, तो मेरे भाई बोलिए कार्बन के ब्रश होते हैं, क्योंकि मेरे भाई ये जो है लुब्रिकेंट का भी काम करता है। कौन भैया? कार्बन ब्रश, ठीक है। अब यहाँ पे देखो अगला क्वेश्चन है यांत्रिक असंतुलन को, अरे भाई ध्यान दीजिएगा, most most important exam point वाला है। यांत्रिक असंतुलन को कम करने के लिए, यांत्रिक असंतुलन को कम करने के लिए डमी कॉयल का, ठीक है, डमी कॉयल का प्रयोग करते हैं या वाइंडिंग का प्रयोग करते हैं। भूलेगा? बोल मेरे भाई, भूलेगा नहीं भूलेगा? इसको एक बार देखेंगे ना, जब आपको नींद ना आए ना, बस इसको लगा के बस सुनिए, रात को देखिए ग्यारह बजे, याद ना आ जाए तो कहना, आपको याद हो जाएगा। ठीक मेरे भाई, यहाँ पे देखो बोल रहा है कि डीसी मशीन के आर्मेचर वाइंडिंग में एल्यूमिनियम का प्रयोग नहीं करते हैं। अरे भैया कॉपर का ना प्रयोग करते हैं, कॉपर वाइंडिंग का, लेकिन बोल रहा है कि यहाँ पर भैया जो एल्यूमिनियम का प्रयोग नहीं करते हैं। काहे नहीं करते हैं? क्योंकि ये जो है ज़्यादा स्पेस घेरेगा। बहुत सारी बातें हैं, लेकिन ये भी बात जो है याद रखिएगा, ठीक है मेरे भाई ना। अच्छा, ब्रश पर चिंगारी जब आती है तो किसको साफ करोगे? बीम बार से नहीं, बताओ मेरे भाई किसको साफ करोगे? जवाब हो जाएगा कम्यूटेटर को साफ करते हैं, कम्यूटेटर को साफ करते हैं। कब भैया? जब ब्रश पर चिंगारी आती है तब। और मेरे भाई DC Generator की जो रेटिंग है ना किलोवाट में होती है। इसको तो मेरा UPPCL JE का जो जवान जो देख रहा है ना, इस बात को तो जानता है, क्योंकि वह MK Jaiswal Online Classes में पढ़ता है, ताबड़तोड़ पढ़ता है। UPPCL JE के मेरे शेर जवान, अभी रुकिए एक मिनट और रुकिए, मेरी बात जो है पूरी सुन लीजिए। UPPCL JE, PGCIL, UPRVUNL जो भी एग्जाम होने वाला है मेरे भाई, सबके लिए यह वीडियो इंपॉर्टेंट है। ये तो मैं बताया था शुरुआत में आपको। मैं ये कहना चाहता हूँ मेरे भाई साहब, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं फिर आऊँगा इसमें सुधार करके, ठीक है मेरे भाई ना, और जो है अच्छे तरीके से मैं जो है वीडियो को बनाता रहूँगा। बस आप लोगों का थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए, कम से कम पाँच दस लोगों को मेरे भाई इस वीडियो को शेयर कर दिया करिए, क्योंकि हम जानते हैं कि चैनल मेरा नया है, आप लोगों के पास वीडियो जो लेट में पहुंचता है, लेकिन जब पहुंच गया है तो इसको शेयर कर दीजिए, ठीक है मेरे भाई। हम फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग, आपका दिन शुभ, धन्यवाद। लेकिन मेरे भाई इसका स्क्रीनशॉट ले लेना।